हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है 24 hour timer और street light timer setting किस तरह की जाती है, इसका connection किस तरह किया जाता है, सब कुछ आज के वीडियो में हम practically सीखने वाले हैं। ये हमारे पास एक 24 आवर एनालॉग timer है, जिसका यूज नॉर्मली स्ट्रीट लाइट को ऑटोमेटिकली on off करने के लिए किया जाता है। आप इस timer से किसी भी मोटर को या किसी भी लोड को on off कर सकते हैं। जिस टाइम पे आप चाहते हैं उस हिसाब से इसे on off आसानी से किया जा सकता है। और आप इस timer से किसी भी लोड को मल्टीपल टाइम भी on off कर सकते हैं। दैट मीन्स आप चाहते हैं, सपोज फॉर एग्जांपल आप चाहते हैं आपके पास कोई लोड है, वो शाम को छह बजे ऑन हो तो एट बजे तक ऑन रहे, और चाहते हैं दोपहर में दो बजे चालू हो तो रात तो दिन में दो बजे तक चलता रहे, या आप कोई भी टाइम जो टाइमिंग आप चाहते हैं उस टाइमिंग के हिसाब से आप इस लोड को on off कर सकते हैं। आपको उसके लिए करना क्या होगा, जो ये ब्लैक रो देख रहे हैं इसे नॉर्मली हम डिप स्विच कहते हैं। जो डिप स्विच नॉर्मली नीचे की तरफ रहते हैं, आप जो टाइमिंग पे on off करना चाहते हैं उस टाइमिंग के ऊपर जो डिप स्विच होते हैं आप उसे ऊपर की तरफ कर दीजिए। इस timer पे आप देख सकते हैं एक बजे से लेकर तो 24 hour timer तक की सेटिंग दी गई है। आप जो टाइमिंग चाहते हैं उस टाइमिंग के डिप स्विच को आप ऊपर कर दीजिए तो आपका लोड होगा उस हिसाब से on off रहेगा। तो ये तो नॉर्मली हुआ डिप स्विच। अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं ये auto और manual का एक बटन दिया गया है, इसका क्या फंक्शन है यह समझ लेते हैं। चलिए auto manual जो स्विच है इसका क्या मतलब है। यदि आपने जो मैनुअल ये स्विच है इसे बीच में रखा है तो आपने जो टाइमिंग सेट की है उस टाइमिंग के हिसाब से आपका लोड on off होता रहेगा। यदि आपने इस स्विच को ऊपर की तरफ कर दिया है तो आपने इसमें कुछ भी सेटिंग की हो उससे कोई मतलब नहीं है, आपका जो लोड है वो परमानेंट ऑन रहेगा, आपका टाइमिंग के हिसाब से लोड ऑन नहीं रहेगा। दैट मीन्स परमानेंट ऑन हो जाएगा। यदि आपने इस सेटिंग को नीचे की तरफ की है तो आपका जो लोड होगा वो परमानेंट ऑफ हो जाएगा, कभी भी ऑन नहीं होगा। नॉर्मली हमें यदि street light timer से रिलेटेड जो भी connection है उसे off करना होता है तो वैसे तो हम एमसीबी से off कर सकते हैं, बट यदि हम एमसीबी से नहीं चाहते तो इसका स्विच को नीचे कर दे तो जो, जो हमारा लोड होगा वो परमानेंटली off हो जाएगा। यदि हम टाइमिंग के हिसाब से on off करना चाहते तो इसे हमें सेंटर में रखना होगा। तो ये नॉर्मली इसकी auto manual setting थी। चलिए अब इसके connection के लिए हमें क्या करना होगा हम समझ लेते हैं। नॉर्मली आप यहाँ पे देख सकते हैं one two three four and five, पांच टर्मिनल यहाँ पे दिए गए हैं। तो जो वन एंड टू नंबर का जो टर्मिनल है इसमें हमें 220 सप्लाई देना होगी। ये जो timer है हमारे पास 250 वोल्ट ऐसी सप्लाई के लिए है। तो यहाँ पर हमें जो एक नंबर और दो नंबर है इसमें 220 वोल्ट सप्लाई बेसिकली इसकी इसके टाइमिंग को ऑपरेट करने के लिए, इसकी कॉइल को ऑपरेट करने के लिए इसमें हमें देना होगी। चलिए हमें एक और दो नंबर में सप्लाई देना है। बेसिकली तीन नंबर पॉइंट देखा जाए तो ये कॉमन पॉइंट होता है, जो चार नंबर पॉइंट है यह तीन के साथ एनओ पॉइंट होता है। दैट मीन्स हमें जो लोड को on off करना होता है उसका connection हम चार नंबर से ही लेते हैं, और जो पांच नंबर होता है वो थ्री के साथ, जो फाइव होता है वो एनसी पॉइंट होता है। चलिए हमें समझ में आ गया वन और टू कॉइल है, थ्री कॉमन है, फोर एनओ है एंड फाइव इसके साथ क्या है एनसी पॉइंट है। चलिए इसके connection के लिए हमें क्या करना होगा समझ लेते हैं।
जैसे कि हमने आपको पहले ही कहा था, हम आज के वीडियो में इस timer से एक लोड को ऑन करके देखने वाले हैं। तो हम एक लोड को ऑन करके देखने वाले हैं। आपके पास मल्टीपल लोड हो तो आप मल्टीपल लोड को भी इससे ऑन ऑफ कर सकते हैं। चलिए इसका connection किस तरह किया जाएगा और टाइमिंग के हिसाब से इसे ऑन ऑफ किस तरह किया जाएगा समझ लेते हैं। बेसिकली इसे ऑपरेट होने के लिए 220 सप्लाई की रिक्वायरमेंट होती है, तो हम 220 सप्लाई पहले एमसीबी में कनेक्ट कर देते हैं और एमसीबी से इस timer में 1 और 2 नंबर में हम फेज और न्यूट्रल कनेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए हमने इसमें बेसिक connection कर लिया है। 220 सप्लाई हमने कहाँ दी है, एमसीबी में। एमसीबी से जो फेज आया है उसे 1 नंबर पॉइंट में दिया है, जो न्यूट्रल आया है उसे 2 नंबर पॉइंट में दिया है। अब जैसा कि हम जानते हैं 3 नंबर इसका कॉमन पॉइंट है, तो हमें क्या करना है, जो 1 नंबर में फेज की जो सप्लाई आई थी उसी से एक लूपिंग हमें लेना है, क्योंकि 220 का ही हमारा लोड है, इसीलिए हमें 220 की ही सप्लाई लेना होगी। तो हम क्या करते हैं, जो 1 नंबर में हमारा फेज आया था वहीं से एक लूपिंग लेकर हम इसे 3 नंबर में कनेक्ट कर देते हैं। तो क्या होगा, जो 1 नंबर की डायरेक्ट सप्लाई थी वो हमारी 3 नंबर कॉमन में कंटिन्यू अभी आ रही है। देखिए 3 नंबर में हमारी कॉमन में सप्लाई आ रही है। अब जैसा कि हमने कहा था इसका जो 4 नंबर पॉइंट है वो क्या है, इसके साथ एनओ पॉइंट है और 5 नंबर इसके साथ एनसी पॉइंट है। अब हमें इस बल्ब को इस timer के थ्रू कंट्रोल करना है। तो देखिए इसके डीप स्विच ऑपरेट करिए, timer ऑपरेट कब होगा, तो जो टाइमिंग पर सेट की है जैसे ही वो टाइमिंग इसकी कंप्लीट होगी तो हमारा जो कॉमन पॉइंट है वो एनओ से सप्लाई निकलेगी। तो हमें क्या करना है, हमारे जो लोड में 2 वायर होते हैं, देखिए ऐसे चलने के लिए फेज और न्यूट्रल की जरूरत होती है। तो फेज हम क्या करेंगे, इस timer के थ्रू देंगे और जो न्यूट्रल होगा उसे एमसीबी से हम डायरेक्ट कहीं से भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं। जस्ट हमें इस timer से जस्ट फेज को ही कंट्रोल करना है। तो हम क्या करते हैं, हमारे जो बल्ब का जो फेज का जो वायर है उसे 4 नंबर जो एनओ पॉइंट है वहां पर कनेक्ट कर देते हैं। अब हमारी जो टाइमिंग के हिसाब से जो हमने टाइमिंग सेट की है, जैसे ही वो टाइमिंग होगी तो हमारा जो ये बल्ब है वो ऑन ऑफ होगा। हम यहाँ पे बल्ब कर रहे हैं, आप जो भी लोड को ऑन ऑफ करना चाहते हैं उस लोड को आसानी से कर सकते हैं। चलिए फेस का हमारा connection हो गया है, अब न्यूट्रल हम इसे डायरेक्ट कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए हमने न्यूट्रल इसे डायरेक्ट अभी कनेक्ट कर दिया है और फेज इस timer के थ्रू दिया है। अब हम देख लेते हैं किस तरह ये ऑपरेट हो रहा है, किस तरह काम कर रहा है। सबसे पहले हम इसे सप्लाई देते हैं ताकि timer की कोयल ऑपरेट हो सके। तो चलिए अब हम एमसीबी को ऑन कर देते हैं और हमने टाइमिंग क्या सेट की है, शाम, शाम के 6 से तो 8 तक हमारा लोड ऑन होना चाहिए और दोपहर में क्या किया है हमने 12 से तो 2 बजे तक का हमारा लोड ऑन होना चाहिए। चलिए अब जैसे ही हमारा जो लोड होगा, लोड का टाइमिंग यहाँ पर आएगा इस एरो के सामने, तो हमारा लोड ऑन होगा। चलिए इसे हम मैनुअली अभी ऑपरेट करके देख लेते हैं। जैसे ही अभी इसकी सप्लाई देते ही इसका लोड का टाइमिंग चालू हो चुका है। अब ऑपरेट कैसे होगा हम समझ लेते हैं। देखिए जैसे ही अभी 6 बजने वाली है, जैसे ही 6 बजेगी तो हमारा जो लाइट है वो ऑन होगा। देखिए 6 बजते ही हमारा लाइट इस timer के थ्रू ऑन हो गया। कब तक चलेगा ये, 8 बजे तक चलेगा। तो हम जैसे ही 8 बजेगी देखिए हमारा लाइट ऑफ हो जाएगा। 8 बजते ही हमारा जो लाइट है वह ऑफ हो गया है। अब क्या होगा, दोपहर में जैसे ही 12 बजेगी, हमारा ऑपरेट होगा जैसे ही बारह बजे की, देखिए अभी बारह बजने वाली है, जैसे ही बारह बजे के हमारा timer फिर ऑन होगा। अब ये कब तक चलेगा, दो बजे तक चलेगा। तो जैसे ही दो बजे की हमारा टाइम जो लाइट है वह ऑफ हो जाएगा। तो आप इस timer के थ्रू किसी भी लोड को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। बेसिकली एक और चीज, इस timer में कोई सेल नहीं है, तो आपको क्या करना होगा, यदि आप चाहते हैं कि आपके timer का टाइमिंग कंटिन्यू चालू रहे तो आप इसमें या तो इन्वर्टर की सप्लाई दे दीजिए, या ऐसी सप्लाई दे दीजिए जो ऑफ नहीं हो। यदि इसमें से पावर एक बार ऑफ हो गई तो इसकी टाइमिंग जो है वह डिस्टर्ब हो सकती है। तो आप या तो इसमें इन्वर्टर की सप्लाई दे दीजिए और डायरेक्ट कंटिन्यू चलती रहती है। देखिए अभी इसके द्वारा क्या होगा, जैसे हमने इसे परमानेंट ऑफ कर दिया तो अब जैसे ही बारह बजे या आठ बजे कुछ भी बजे, अब ये है ऑन नहीं होगा किसी भी टाइम पे। यदि हम इसे पूरी तरह ऊपर कर देते हैं तो यह परमानेंट ऑन रहेगा, कोई भी टाइमिंग इसकी होती रहे। यदि हम इसे सेंटर में कर देते हैं तो ये मैनुअली ऑन होगा, जितनी टाइमिंग हम चाहते हैं ओनली उस टाइम पे ही ऑन होगा। सो आई होप आपको ये इसका कॉन्सेप्ट समझ में आया हो, इसकी सेटिंग किस तरह की जाती है, connection किस तरह किए जाते हैं। तो ये तो जस्ट इसकी बेसिक वायरिंग थी। आगे चल के इसके द्वारा मोटर starter को किस तरह कंट्रोल किया जाता है, इसके ऊपर भी हम जल्द से जल्द वीडियो बनाने वाले हैं। सो आई होप आपको इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर बटन जरूर प्रेस करें और इससे रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर पूछें, हम पूरी कोशिश करेंगे उसका जवाब दे सके। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friends.